नमस्कार, Rajmantra ये हमारे विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। भविष्य को जानने की उत्सुकता हम सभी के मन में होती है, क्योंकि भविष्य एक ऐसा सच है जो हमारे होने का सबूत पहले ही दे देता है। और इसीलिए आज हमारे साथ है, हमारे स्टूडियो में है विश्वविख्यात ज्योतिषी Pandit Raj Kumar Sharma ji. पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और मैं आपको ये बताना भी चाहूँगा कि आपने जो भी भविष्यवाणी की थी हमारे इस कार्यक्रम में, उसकी मैं याद दिलाता हूँ आपको कि आपने बिहार के बारे में बोला था। आप हमेशा बार-बार ये बोलते आए थे कि बिहार में नीतीश कुमार ये मुख्यमंत्री बन सकते हैं, ऐसे भी आपने बोला था। और अभी जो सब चैनल्स पे जो सर्वे आ रहा है वो सब वही दिखा रहा है। पंडित जी, ये बहुत बड़ी बात है, हमारी भविष्यवाणी ये सब सच होती हुई दिखाई देती जा रही है हमें। आपने स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बोला था, आपने गोल्ड के बारे में बोला था और आपने ऑयल के भी बारे में बोला था। इस सभी मुद्दों पर मैं आऊँगा, लेकिन पहला जो क्वेश्चन है मेरे, क्योंकि हमारे सब दर्शक ये जानने के लिए उत्सुक है, अभी कल्याण, डोंबिवली, कोल्हापुर ये सब महानगर पालिका की इलेक्शन आगे एक नवंबर को हो रही है। अगर अभी हम देखते हैं आज की लेटेस्ट न्यूज़ अगर देखते हैं तो कल्याण डोंबिवली में राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस ने आघाड़ी अपनी बना ली है और उन्होंने 60 और 40 ये फॉर्मूला भी उनका तय हो चुका है। अब बात रही है शिवसेना और भाजपा की। हमें ये जानने की एक तो उत्सुकता है कि शिवसेना और बीजेपी की युति हो जाएगी और इलेक्शन में क्या हो, होने वाला है, ये सीन हम जानना चाहते हैं पंडित जी।
देखिए, सबसे पहले तो मैं दर्शकों का मनपूर्वक अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने इतनी तादाद में हमें ईमेल किए, इतने व्हाट्सएप किए, इतने मैसेजेस भेजे। जैसे अभी सुहास जी ने बोला कि सोना, चांदी, तेल और बाकी की जो भविष्यवाणियां हैं वो सत्य हो रही हैं जय महाराष्ट्र चैनल के ऊपर। तो इसके लिए आप सबका आशीर्वाद, आप सबका अभिनंदन भी करता हूं मैं, क्योंकि जितनी देर तक दर्शक प्रसन्न नहीं है उतनी देर तक ये सब नहीं होता। अब मैं आता हूं आपके सवाल के ऊपर, क्योंकि आपका सवाल जो है वो सटीक महाराष्ट्र के ऊपर है और हमारा जो चैनल है उसका नाम ही जय महाराष्ट्र है। और सबसे पहले हम जब बात करते हैं कल्याण डोंबिवली के इलेक्शन की बात करते हैं और साथ में कोल्हापुर महाराष्ट्र में ये तीन जगह पे नगरपालिका के इलेक्शन हो रहे हैं।
जी।
और कहते हैं कि नगरपालिका का इलेक्शन जो पार्टी जीतती है उसे आगे स्टेट में और उसके बाद में देश में, राष्ट्र में राज्य करने का साहस मिलता है और आगे बढ़ जाती है। मगर इस वक्त हम जब उद्धव ठाकरे साहब की और उसके ऑपोजिट राधा कृष्ण विखे पाटिल या अशोक चौहान की कुंडली का बात की बात करते हैं और साथ में राज ठाकरे साहब की कुंडली का बात करते हैं, सुप्रिया सुले, अजीत पवार और शरद पवार साहब की कुंडली का बात करते हैं, क्योंकि ये मुख्य पार्टियां हैं जो इस वक्त कल्याण डोंबिवली इलेक्शन में खड़ी हैं और इन्हीं की भूमिका आपको दिखेगी, क्योंकि इन्हीं इन्हीं की वजह से वहां पर नगर नगर पालिका में अभी तक सत्ता पर कोई ना कोई पार्टी काबिज होती गई है, चाहे वो पीछे शिवसेना थी, मनसे थी, और कहीं ना कहीं यहाँ पर बढ़ता हुआ जो प्रभुत्व है वो प्रभुत्व बढ़ता हुआ जो है वो एनसीपी का भी बहुत अच्छा प्रभाव बढ़ रहा है।
जी। जी।
अब हम बात करते हैं इलेक्शन की डेट का गोचर। इलेक्शन, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, दर्शकों से जान लेना, दर्शकों को जान लेना बहुत ज़रूरी है कि जिस डेट में चुनाव होते हैं, जिस डेट में चुनाव होते हैं वो एक एग्जामिनेशन होता है किसी भी पार्टी का, और जब निकाल होता है यानी कि जब चुनाव का रिजल्ट निकलता है तो उस दिन उसकी किस्मत का पिटारा खुलता है। तो ज्योतिष शास्त्र में इन दोनों गोचरों को देखा जाता है। उद्धव ठाकरे साहब की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो वहां पर अगले साल 9/8/2016 तक उद्धव ठाकरे साहब के ऊपर राहु की महादशा चल रही थी। इतने सालों में उन्होंने महा, राहु की महादशा में कुछ चिंताएं, कुछ तकलीफें, कुछ मुसीबतें, कुछ संघर्ष किए, जिसमें संघर्ष में ये भी आता है कि पिताजी का देहांत हो जाना या पार्टी के अंदर अपनी कला को अपने अपनी बुद्धिमत्ता से सुलझाना और कहीं ना कहीं अपने बच्चे के लिए एक नया रास्ता, एक नया आयाम शुरू करना। मगर हम बात उद्धव ठाकरे के आगे की बात नहीं करेंगे। कहते हैं कि राहु इन सब मुसीबतों का कारण बना। सत्ता में आते हुए कहीं ना कहीं बीजेपी के पलड़े ज्यादा भारी पड़ गए, वो भी एक राहु का कारण था सुहास जी।
जी।
अगर हम महाराष्ट्र के विधानमंडल में देखते हैं तो वहां पे भी उद्धव ठाकरे जो है पूरी तरह से कामयाब नहीं हो पाए। इस वक्त भी भारतीय जनता पार्टी जो है, अगर हम उनकी बात करते हैं तो वो कहीं ना कहीं शिवसेना के साथ में जो व्यवहार कर रही है वो जग जाहिर है, उसमें मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। मगर ज्योतिष की नज़र के हिसाब से एक बात तय है, भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं राव साहब दानवे जो यहाँ के मुख्य अध्यक्ष हैं बीजेपी के, और उद्धव ठाकरे जो इस वक्त प्रभारी हैं शिवसेना के, उनकी कुंडली का अध्ययन करते हैं। साथ में कांग्रेस, एनसीपी, महाराष्ट्र नवनिर्माण, क्योंकि कल्याण में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना बहुत ही जोश में है और रही है अभी तक।
एक बात तय है, अच्छे और बुरे दिन आते रह, रहते हैं, मगर यहाँ पर अगर हम कल्याण डोंबिवली की बात करें तो एक बात तय है कि कहीं ना कहीं स्पष्ट रास्ता अगर हम पकड़ लेते हैं तो उद्धव ठाकरे साहब की अध्यक्षता में शिवसेना जो है वो आगे बढ़ती हुई दिखाई देती है। और कल्याण डोंबिवली के इलेक्शंस में सबसे ज़्यादा सीट्स पाने वाली जो पार्टी होगी वो महाराष्ट्र महाराष्ट्र में शिवसेना यानी बाला साहब की जो पार्टी है शिवसेना जो है वो सबसे ज़्यादा सीट्स लेगी,
पंडित जी, आप कह रहे हैं कि कल्याण डोंबिवली में सबसे ज़्यादा जो सीटें मिलेगी वो शिवसेना को मिलेगी, लेकिन पंडित जी साथ ही एक सवाल छोटा सा पैदा होता है कि मनसे को यानी कि राज ठाकरे जी को हम नज़र नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि लास्ट इलेक्शन में मनसे का प्रभाव बहुत अच्छा रहा है, 27 सीटें वहां आई है, तो मनसे का रोल ये इलेक्शन में कैसा रहेगा?
शिवसेना को मिलेगी। देखिए 2012 2012 से पहले राज ठाकरे साहब की कुंडली में गुरु की महादशा लगी हुई थी और गुरु की महादशा में उन्होंने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना पार्टी का की स्थापना की और गुरु की महादशा में उनको सफलता भी मिली। तेरह उनको यानी एमएलए जो हैं उनके जीत कर आए। उसके बाद में नासिक की सत्ता मिली, कल्याण डोंबिवली में उनका प्रादुर्भाव रहा, अच्छा उनको काम करने का काम। एक बात तय है, नियति अपना काम करती है, भाग्य से बचकर आप भाग नहीं सकते।
भाग नहीं सकते।
इसलिए राज ठाकरे साहब की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं, मैं बहुत बार इनकी कुंडलियों को आपके समक्ष पेश कर चुका हूं। समय कम होने की वजह से 2012 से राज ठाकरे साहब की कुंडली में शनि की महादशा लगी। शनि उनका उत्तम नहीं है, जिसके कारण उनको इस वक्त सिर्फ एक ही एमएलए के साथ में सब्र करना पड़ा। कहीं ना कहीं नासिक में भी उनको कुछ तकलीफों का सामना करना पड़ा। मगर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की अगर आपने सवाल की है तो यहाँ पर उनकी सीटें कम होंगी, ज़्यादा नहीं। मगर एक बात तय है कि कहीं ना कहीं शिवसेना जो है वो स्पष्ट बहुमत लेकर और कहीं ना कहीं अगर उनको कुछ ज़रूरत पड़ती है तो मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी से वो कोई सहायता मांगेंगे। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं शरद पवार साहब की पार्टी, देखिए बहुत से दर्शकों ने मुझे पिछली भविष्यवाणी करते समय उसके बाद में सवाल किए कि शरद पवार की पार्टी और शिवसेना का कोई दूर दूर तक नाता नहीं है, राज ठाकरे उनके भाई हैं, बीजेपी उनकी समर्थक है, बीजेपी के साथ में वो सत्ता में बैठे हुए हैं, आप कैसी बात कर रहे हैं? मगर भाग्य, समय और ज्योतिष शास्त्र और नवग्रह, उनकी प्लेसमेंट, नक्षत्र, ये कभी कुछ क्या करवाते हैं इसका आपको कोई अंदाजा नहीं है। इसका अंदाजा सिर्फ एक अच्छे ज्योतिषी को हो सकता है, जो मैं बनने की कोशिश कर रहा हूं, सीख रहा हूं। शिवसेना आगे बढ़ती हुई दिखाई देती है, कहीं ना कहीं कुछ जगहों के ऊपर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना उनको सपोर्ट करेगी, उनको सपोर्ट करेगी, मगर जब सत्ता में आने की बात होगी तो हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को एक तरफ रखकर शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव बाला साहब ठाकरे जो है इन दोनों नगर पालिकाओं में अपनी सत्ता बनाएं।
राइट,
अब दूसरी बात आपने जो कही कल कोल्हापुर, we can not ignore Kolhapur, क्योंकि यहां पर समीकरण ही अलग हैं।
कोल्हापुर की भी जी, और वहां का समीकरण भी बहुत अलग है कोल्हापुर में, क्योंकि कोल्हापुर में ज्यादा से ज्यादा प्राबल्य जो रहा है वो राष्ट्रवादी और कांग्रेस का रहा है।
There you are, there you are. आपकी ज्ञान का मैं का, वैसे ही भी कायल हूं, मगर यहां पर अगर हम, क्योंकि कहीं ना कहीं दक्षिण, उत्तर, पूर्व, इन दिशाओं का ज्योतिष से बहुत बड़ा संबंध है। हम जब ज्योतिष कुंडली बनाते हैं किसी तो लॉन्जिट्यूड एंड लैटिट्यूड देखते हैं।
जी।
कोल्हापुर का लॉन्जिट्यूड एंड लैटिट्यूड जब हम सुहास जी देखते हैं तो आपने जो दो पार्टियों का नाम लिया, स्पष्टतः वहां पर तीसरी कोई पार्टी मुझे दिखती नहीं है। भारतीय जनता पार्टी सेकंड नंबर पे आ सकती है, वहां पर कांग्रेस और एनसीपी जो है वो महान कोल्हापुर नगर पालिका में अपने बहुमत के साथ में अपनी सत्ता बनाने में कामयाब हो सकती हैं। और दूसरी वहां पे जो सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर सकती है वो बीज भारतीय जनता पार्टी हो सकती है। भारतीय जनता पार्टी को अच्छी सीटें मिल सकती है, मगर मैंने पहले ही बोला कि दशा दिशा ये बहुत ज़रूरी होती है। चारों दिशाओं के लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड पकड़कर हम भविष्यवाणी बोलते हैं। और कोल्हापुर की भविष्यवाणी ये है कि वहां पर कांग्रेस और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी जो है वो अपना दम दिखाएंगी और उनको ज़्यादा से ज़्यादा मत मिलेंगे और वो दोनों मिलकर वहाँ पे सत्ता बनाएंगे। नगर पालिका डोंबिवली की और कल्याण जो है ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से पांचों छह पार्टियों की कुंडलियों का अध्ययन करने के बाद शिवसेना जो है वो स्पष्ट बहुमत भी लाकर यहाँ पर सत्ता में आ सकती।
चलिए पंडित जी, जैसे आप कह रहे हैं कि दशा और दिशा ये भी बहुत रोल निभाती है, वैसे कोल्हापुर में हमें कांग्रेस और राष्ट्रवादी ये ज़्यादा आगे जाते हुए हमें दिखाई देगी, वैसे ही कल्याण डोंबिवली में शिवसेना ज़्यादा सीट्स लाएगी, लेकिन राज ठाकरे के बारे में अगर कहेंगे तो उनको शनि की महादशा चल रही है, जैसे आपने ये सब सभी कहा है। अब हम चलते हैं पंडित जी बिहार में। पंडित जी, मैं शुरुआत में ही आपको कहा कि बिहार के बारे में आपने Rajmantra के या अपने शो के मंच पे दो बार, तीन बार, चार बार कहा है कि बिहार की इलेक्शन में नीतीश कुमार जी ये मुख्यमंत्री बन सकते हैं। और आज के अगर सभी चैनल्स के अगर हम सर्वे देखते हैं तो वही नतीजे हमें सामने आते हैं।
देखिए, कहते हैं कि ग्रह दशा जो है वो बहुत बड़ा अंतर लाती है, रंक को राजा, राजा को रंक बना देती है। एक तीन उन्नीस सौ इक्यावन नीतीश कुमार की कुंडली का अध्ययन करते हुए जब हम सुभाष जी, बहुत विचित्र बात क्या है, देखिए यहाँ पर कि नरेंद्र मोदी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो वृश्चिक राशि, नीतीश कुमार की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो वृश्चिक राशि।
अच्छा।
हाँ, अप्रैल से राहु की महादशा शुरू हो चुकी है। बहुत से लोगों को जानकर हैरानगी होगी कि मैं राहु की महादशा में भी नीतीश कुमार को वहां का चीफ मिनिस्टर डिक्लेयर करते आया हूं। मित्रों, आपको 2004 के इलेक्शन याद होगा और मेरी भविष्यवाणियां याद होंगी। मैंने बहुत से चैनल्स के माध्यम से ये बात कही थी कि 2004 में India shining, Bharatiya Janata party, Atal Bihari Vajpayee विफल होगा और अगला चीफ प्राइम मिनिस्टर जो है वो मनमोहन सिंह होंगे, क्योंकि मनमोहन सिंह की राहु की महादशा चल रही थी। राहु, शनि, शुक्र, केतु, ये चारों दैत्य ग्रह हैं। जब आपके ऊपर प्रसन्न होते हैं तो आपको रंक से राजा बना देते हैं और नीतीश कुमार तो ऑलरेडी राजा की गद्दी पर बैठे हुए हैं। राहु उनका पराक्रम के घर में बैठा हुआ है। इस वक्त अगर नीतीश कुमार की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो साफ-साफ जाहिर है सुहास जी, आपको हैरानगी होगी कि जो लोगों के यहाँ पर जय महाराष्ट्र नहीं पहुंचता है वो लोग हमारा प्रोग्राम जो है वो यूट्यूब के माध्यम से या दूसरे माध्यमों से देखते हैं और वो इस बात से परेशान थे कि वहां पर 160 सीटें भारतीय जनता पार्टी को सर्वे दे रहे हैं। Pandit ji, you are again and again saying कि I am sticking to my prediction that Nitish Kumar will come back as the prime chief minister of Bihar once again today, once again today on ten ten two thousand fifteen at eight fifteen, आठ बज के पंद्रह मिनट के ऊपर अगर हम गोचर बनाते हैं, नीतीश कुमार, लालू प्रसाद यादव और सोनिया गांधी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं, कांग्रेस की कुंडली का, वही लैंगिट्यूड लॉटिट्यूड की बात करते हैं, लैंजिट्यूड और लैटिट्यूड की, तो ये बात स्पष्ट दिखती है कि आप लोग पहले तो बीजेपी को 160 दे रहे थे, फिर 120 पे आ गए, 109 पे आ गए, अब 90 के करीब करीब भारतीय जनता पार्टी को उनके घटक दलों को दे रहे हैं। मगर जय महाराष्ट्र में Rajmantra का सर्वे, सर्वे नहीं, ये ज्योतिषीय भविष्यवाणी है कि नीतीश कुमार को कम से कम 80 सीटें जेडीयू को,
जी।
सेकंड उनके जो घटक है Congress, Congress will gain there, Congress को कम से कम 30 सीटें मिलेंगी वहां पे।
Congress. अच्छा।
हाँ, 28 से 30 सीटें मिलेंगी या 25 से 30, जहां पे भी पांच, चार पांच सीटें मिलती थी। और लालू जी जो हैं उनको 20 से 25 सीटें मिलती हुई दिखाई देती हैं। तो कुल टोटल कर लिया जाए तो ये महागठबंधन जो है 122 के ऊपर 128 और 130 सीटों के ऊपर पहुंच जाता है। पहले तो मैं नेक टू नेक फिनिश बोल रहा था, क्योंकि कहीं ना कहीं सर्वे जो है मुझे भी डिस्टर्ब कर देते हैं। आपको बोला जाए कि आप काले हैं, काले हैं, काले हैं, तो आप काले ही दिखने लग जाते हो, इसलिए मैं भी डिस्टर्ब हो रहा था। बट अगेन अगेन सुहास जी ने मुझे पूछते रहे कि आर यू स्टिल कनेक्ट, मतलब आप stick to I am still, और अब तो मैं थोड़ा ज़्यादा आश्वस्त हो गया हूँ।
जी।
इसलिए नीतीश कुमार और ये महागठबंधन बिहार में अपनी सरकार बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये ज्योतिषीय कार्यक्रम है। ज्योतिष के माध्यम से शनि की प्लेसमेंट, गुरु की प्लेसमेंट, शुक्र 18 तारीख को शुक्र भी बदल जाएगा। यहां पर एक भविष्यवाणी आ, अपने कार्यक्रम के बिना पूछे बता दूं मैं, 18 तारीख को जो शुक्र बदलेगा मित्रों, प्लीज नोट इट डाउन. आपको याद होगा भूकंप की भविष्यवाणी हमने की थी। 18 तारीख को शुक्र की राशि में जब भी सूर्य जाएगा तो आत्मघाती हमले, उग्रवादों, उग्रवाद का कहीं ना कहीं बढ़ावा और कहीं ना कहीं केंद्र बॉर्डर के ऊपर कुछ समस्याएं खड़ी होगी। अपने बड़े-बड़े नेता हैं जो नरेंद्र मोदी है, अमित शाह हैं, राहुल गांधी हैं और बड़े-बड़े जितने भी सोनिया गांधी हैं, मनमोहन सिंह हैं, जितने हमारे देश के बड़े-बड़े नेता हैं, इवन हार्दिक पटेल, उन सबसे मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है, अपनी सुरक्षा का कतई कोताही ना बरतें। Don't be careless about your. ये 10 दिन का पीरियड होगा, 17 तारीख से लेकर 27 तारीख तक। ऊपर से बिहार में इलेक्शन है। Be very careful about your security. जी
जैसे कि पंडित जी ने अभी कहा है कि 18 तारीख को शुक्र बदलेगा और आत्मघात की हल्ले जैसे कुछ हल्ले भी हो सकते हैं। हमें सबको सुरक्षित रहना है, सतर्क रहना है। पंडित जी, हम राजनीति की ही बात कर रहे हैं तो फिर से हम थोड़ा सा महाराष्ट्र में आते हैं।
बिल्कुल,
पंडित जी, क्या महाराष्ट्र में अभी जो मंत्रिमंडल है उसमें फेरबदलाव के कुछ चांसेस है?
बहुत बड़ा सवाल है ये,
जी।
ये बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल को मुझे बहुत से लोग हमेशा पूछते रहते हैं। कुछ तो अपने स्वार्थ की वजह से पूछते हैं जो एमएलए हैं कि भाई हम मंत्री बनेंगे कि नहीं, क्योंकि मेरे काफ़ी शिष्य जो हैं वो राजनीतिज्ञ हैं।
जी।
मगर आपके इस सवाल से मैं बड़ा खुश हूं ताकि लोगों तक पहुंचा पाए। 20 दिसंबर से पहले पहले 20 दिसंबर से पहले पहले आप ये समझ ले, Bihar election के इमीडिएटली बाद यहाँ पर मुंबई का और महाराष्ट्र का जो बदलाव है उसमें कहीं ना कहीं कोई अध्यक्ष भी बदले जा सकते हैं, चाहे मुंबई का बदला जाए चाहे महाराष्ट्र का बदला जाए।
हम्म।
दूसरा, जो मंत्रियों में जो फेरबदल होगा वो कम एक वो फेरबदल दिखाई देता है, क्योंकि कहीं ना कहीं शनि का की डिग्री बदल जाएगी, बुध मार्गी हो चुका है, शुक्र जो है वो सात सातवीं राशि में आ जाएगा। ग्रहों में बड़ा परिवर्तन होने के की वजह से कहीं ना कहीं उथल-पुथल होगी। जो मंत्री अब हैं वो नहीं रहेंगे। कम से कम सुहास जी, ये सिर्फ जय महाराष्ट्र के ऊपर ही आपको ये भविष्यवाणियां सुनने को मिलेंगी। कम से कम आठ से दस मंत्री जो हैं उनको नीचे उतारा जाएगा और आठ से दस नए मंत्री जो हैं उनको ऊपर डाला जाएगा। और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रॉमिसेस किए थे उन वादों को अपने लोगों को निभाएंगे। और एक खुशखबरी की बात भी सुन लीजिए, वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना में जो इतनी खटास और दूरियां बढ़ती रही हैं उनमें कहीं ना कहीं प्रेम बढ़ना शुरू हो जाएगा।
पंडित जी, आपने कहा है कि 20 दिसंबर तक ये मंत्री में फेरबदल तो हो जाएंगे और शिवसेना भाजपा में जो एक दूरियां चल रही है वो को कहीं नज़दीक आने के चांसेस, संभावना भी है। पंडित जी, इसमें से एक सवाल ऐसा भी पैदा होता है कि अगर हम डेली अगर हम देखते हैं, Newspapers पढ़ते हैं या चैनल जब देखते हैं तो सबसे बड़ी खबरें जो हमारे सामने आती है वो नागपुर की। नागपुर में बहुत बड़े खून, बलात्कार जैसे कुछ घटनाओं से नागपुर बहुत ही हैरान हो चुका है। देवेंद्र फडणवीस खुद नागपुर के हैं, वो गृह मंत्री भी है, मुख्यमंत्री भी है। क्या देवेंद्र फडणवीस ये सब घटनाओं से वो इस पे रोक लगा पाएंगे या नहीं?
देखिए, डेंगू के ऊपर ना तो केजरीवाल रोक लगा पाए, ना नरेंद्र मोदी। केंद्र में बैठे हुए नरेंद्र मोदी केजरीवाल जैसे आदमी के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं और केजरीवाल जो है केंद्र के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है कि भाई वो हॉस्पिटल नहीं खुला, वो दवाइयाँ नहीं मिली। इसलिए अगर हम नागपुर की बात करें तो नागपुर मुंबई के बाद में इस महाराष्ट्र की एक ज़माने में राजधानी भी रही है।
जी।
कहीं ना कहीं नागपुर में जो क्राइम है वो और बढ़ेगा, क्योंकि नागपुर की अगर हम बात करें तो नागपुर का लॉन्जिट्यूड और लैटिट्यूड देखें और कहीं ना कहीं नागपुर में एक जो विदर्भा का मुद्दा है वो आगे आने वाले दिनों में बहुत तकलीफदायक होगा। कहीं ना कहीं वो समस्याएं जो हैं वो आपको बढ़ती हुई दिखाई देंगी और समय जो है वो कम होने की वजह से हम डेफिनेटली अगले कार्यक्रम में नागपुर के ऊपर और चर्चा करेंगे।
पंडित जी, आपने बताया कि अब हम आगे थोड़ा सा जाएंगे, वो भी शेयर मार्केट का जो आ, हमारा सबसे इंटरेस्टिंग ऐसा जो सेक्शन रहा है। और पंडित जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने शेयर बीएसई के बारे में आपने सत्ताईस हज़ार तक बीएसई का ये जाएगा ऐसे बोला था, वैसे एनएसई का आठ हज़ार तक पहुंचेगा ये भी बोला था। सोने के बारे में आपने दो हमारे शो में ऐसे बताया था कि सोने का दाम बढ़ेगा और सोने का दाम अगर हम देखते हैं तो वो सत्ताईस हज़ार तक पहुंचा है। ये आने वाले दिनों में नेक्स्ट वीक में बीएसई, एनएसई, सोना, चांदी और ऑयल के दाम कैसे रहेंगे, क्या सामान्य लोगों को राहत इसमें से मिलेगी?
देखिए, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात करें, क्योंकि समय कम होने की वजह से हमने पिछले कार्यक्रम में बोला था छब्बीस हज़ार आठ सौ या सत्ताईस हज़ार का आंकड़ा तोड़ देगा, वो टूट गया। अगला जो उसका लेवल है वो सत्ताईस हज़ार चार सौ के करीब करीब है। मगर मित्रों, I am bullish on stock market, it can go up to twenty seven thousand six hundred also. और नीचे का जो आंकड़ा है वो अभी मुझे छब्बीस हज़ार छः सौ के नीचे जाता हुआ दिखाई नहीं देता। ये खुशखबरी की बात है, इसलिए स्टिक टू योर स्टॉक्स। जहां लॉस है वहां पे आपके प्रॉफिट्स या आप अपना लॉस जो है कम कर सकते हैं। एनएससी हमने 8100 बोला था तो भगवान की कृपा हुई 8200 तक पहुंच गया। एनएससी मैं निफ्टी देख रहा हूं 8350 के करीब करीब ऊपरी स्तर हो सकता है और नीचे का स्तर जो है वो 7900 के करीब करीब अभी नीचे जाता नहीं दिखाई देता। चाहे वो चाइना है, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो ग्रीस है, कुछ भी उनकी समस्याएं हैं, क्योंकि डाउ जोन्स अभी वापस इंप्रूव हो गया है, नैस्डैक इंप्रूव हो गया है और कहीं ना कहीं एस एंड पी बहुत अच्छे इंप्रूव हुए हैं। एक हज़ार पॉइंट की डाउ जोन्स ने बढ़त मारी है और वहाँ से पूरा विश्व हिल जाता है, पूरा विश्व ऊपर आता है। सोने की बात करें तो सत्ताईस हज़ार चार सौ ऊपर का आंकड़ा है। पिछले हफ्ते मैंने बोला था, विश्वास नहीं लोगों को हो रहा था कि छब्बीस हज़ार छः सौ, छब्बीस हज़ार सात सौ पार कर जाएगा, मगर सत्ताईस हज़ार पार गया, पार किया, सत्ताईस हज़ार चार सौ पार कर जाएगा, हो गया। और नीचे का स्तर जो है छब्बीस हज़ार छः सौ के करीब करीब होगा। सोने में अभी बढ़त दिखाई देती है, दिसंबर जनवरी तक ये तीस हज़ार भी हो सकता है। और चांदी की बात करें तो मैं हमेशा कहता आया हूं तैंतीस हज़ार चौंतीस हज़ार में खरीद लीजिए, आपने खरीदी है तो मुबारक है। ये सब thirty six thousand eight hundred, thirty seven thousand तक पहुंच गई। चांदी अभी थोड़ी सी ठंडी रहेगी, मगर तब भी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ का आंकड़ा, सत्ताईस हज़ार छः सौ का आंकड़ा ऊपर का है, सॉरी सैंतीस हज़ार सात सौ, सात सौ का, नीचे का आंकड़ा जो है वो thirty, thirty five thousand, thirty five thousand six hundred रहेगा। यानी चांदी थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके थर्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड तक ए पर केजी झूलती रहेगी। तेल हम बोलते आए हैं आपको कि 2900, 2950 पे खरीद के रख लीजिए, आपने खरीदा है तो मुबारक, क्योंकि दो अभी तेल 3280, 3300 पर बैरल पहुंच गया है। इंटरनेशनल बाजार में 50 डॉलर तेल जो है वो इस वक्त पहुंच चुका है। आगे आने वाले दिनों में ये 52 डॉलर इंटरनेशनल मार्केट में, 3450 राष्ट्र में, हमारे यहाँ पे पर बैरल नीचे का स्तर जो है 3220 और इंटरनेशनल बाजार में फोर्टी वन डॉलर, फोर्टी टू डॉलर नीचे का स्तर रहेगा। और ये आगे आने वाले दिनों में सीजन आ रहा है, अच्छी स्क्रिप्ट खरीद के रख लीजिए, आपको लाभ मिलेगा।
पंडित जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे साथ रहे। Rajmantra में आज इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट शनिवार को रात आठ बजे। तब तक देखते रहिए जय महाराष्ट्र।